किचेन हमारा छोटा हो या बड़ा इसे सजा के और्गनाइज करके रखना हम सभी को पसंद है लेकिन प्रॉब्लम वहां आती है जब समान काफी जादा हो जाते हैं और हमारे किचेन में उने रखने के लिए जगानी मिलती है सो हेलो दोस्तो मैं हूँ प्रिया और मैं बनाती है कुछ ऐसी वीडियो जो बिलकुल आप से और आपके घर से रिलेट करता है आज किस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ कि आप कैसे छूटे से किचेन में बहुत ज़्यादा स्पेस को क्रियेट कर सकते हैं जिससे आपक किचेन चोटा हो या बड़ा आप एक बार अपने यूटेंसिल या जो भी आपके किचेन के टूल्स होते हैं उनमें नजर एक बास जरूद लगाएं आपको वहां पर बहुत सारे ऐसे आइटम्स मिल जाएंगे जिनें आपके कम यूज करते हैं आपके किचेन में जगा लि चोटे वाला के यूज मेरे डेली लाइफ में पड़ता है और इस तरह के स्क्रैपर हो गए जो दो है नजाने क्यों मेरे किचेन में दो रखे वे थे इस तरह कर लेमन स्कुजर है जो मेरे यह बहुत ही कम यूज होता है हम हाँ से निकाल लेते हैं और इस तरह कर टॉंग ज काफी होता है और उसके बाद आप इस तरह का ग्रेटर को देख सकते हैं अलु चिप्स का यह ग्रेटर है जब मैंने अलु चिप्स बनाया था तब भी इसे निकाला था और यह तब से मेरे किचेन में पड़ा हुआ है कुछ ऐसे स्प्रेचुला वेगरा हो जाते जो सेम जो को अपने किचन में जगा कीच छोटा से है तो आ जूटिये पर बरतन दोने के लिए हमें बहुत सारी चीजों को इस्तेमाल करना पड़ता है जैसे हमाले लिक्डिट स्वास हो गया इस्क्रबर हो गया स्टील वाला स्क्रबर हो गया और बहुत सारे ऐसे आइटन्स जो हमारे बरतन को चम्काने के हम यूज करते हैं बट आप जो भी चीज यूज़ करते हैं मुझे पता है आप अपनी sink वाले area में उन्हें किसी तरह से adjust करके रखते होंगे बट आप चाहते हैं कि आपका kitchen का हर area organized नजर आए और वो भी बिना space लिया हुआ तो आप इस तरह का एक organizer ले और इस तरह का organizer में मैं यहाँ पर S hook जो होता है उसे लगा रही हूँ दो S hook का इस्तमाल करेंगी और इसे इसके hole में हम insert कर लेंगे कोजिस करें कि वैसे organizer लेने का जिसमें इस तरह के hole पहले से बने हुए हैं अब इसे insert करने के बाद आपके खिड़की में यानि kitchen के window में जो space है आप वहाँ पर इसे hang कर लें और hang करने के बाद आप इसमें liquid dishwasher हो गया, अपना scrubber हो गया, इस्टील वाला scrubber हो गया और यहाँ पर मैं एक दिया जिससे मैं अपने तवा और अपने अल्मोनियम वाले कड़ाई को बहुत ही अची तरह से clean करती हो वह सारी चीज़े रखती हो और एक फूराना सा मसालों को रखने की जर्थ हमेशा ही पड़ती है, जो हम अपने तीनों मील बनाने के लिए यूस करते हैं कुछ ऐसे basic मसाले हो जाते हैं, basic से चीज़े हो जाती है, जिनने content आप पे रखने से वो काफी ज़दा handy रखते है तो ही मसालों के लिए मैंने यहाँ पर एक phone का box लिया है, इस तरह के phone के box आपके घर पर definitely होंगे बस उन्हें निकाल लीजे और उन्हें अपने favorite color से paint कर दीजे यहाँ पर मैंने brown acrylic color का use किया है और यह काफी ज़दा strong होते हैं, इसलिए मैंने phone का डबा को लिया है otherwise आप cardboard भी बना सकते हैं अब यह अच्छा कासर color हो गया है, अब यहाँ पर मैंने white color से यहाँ पर मैं मसाले को लिख रही हूँ अब मसाले को लिखने के बाद, यहाँ पर मैंने लिया ear bird और ear bird से यहाँ पर मैं कुछ flowers को बना रही हूँ जिसे बराना आपके लिए काफी ज़दा आसान है मैं आप लोगे साथ वही सारे DIYs share करती हूँ जिसे आप आसानी से recreate कर सके और जिसे बनाने में आपको किसी भी तरह की कोई परिशानी ना आए अब इसकी sides में यानि अंदर की तरफ यहाँ पर हम दो hole करेंगे knife के help से आप कर सकते हैं और यहाँ पर अब मैंने इसे hang करने के लिए macram rope लिया है macram rope को insert करके यहाँ पर एक knot लगा लेंगे तो यह काफी ज़्यादा strong plus durability इसकी काफी ज़्यादा बढ़ जाती है तो यह हमारे masala corner बन चुका है मसालों को रखने के लिए बहुती सुंदर सा DIY बन चुका है without any cost बस मसालों को kitchen counter top में ना रखे आप इसे एक adhesive hook लगा के कहीं पर भी hang कर सकते हैं और अपने basic मसाले आप इसमें यहाँ पर रख सकते हैं तो आपके लिए कितना भी छूटा क्यों नहाँ आप उसे बहुती अच्छी तरह से arrange कर सकते हैं अपने सारे समानों को वहाँ पर store कर सकते हैं अब मैंने यहाँ पर एक dates का डबबा लिया है dates के डबबे में दो होल कर लिये हैं और हम जब shopping करने जाते हैं तो कुछ extra हमारे घर पे विम बार हो गया scrubber हो गया उन सारे चीजों को हम purchase करके घर पे लाते हैं और storage में रखते हैं और आपने वेट एरिया के सारी चीजों को यहाँ पर आप store करके रख सकते हैं और उन सारे को store करने के लिए मैंने यह DIY को बनाया है बस इसे आप अपने wardrobe में यह कहीं पे भी आप पर डो एडिसिव फूट लगा के आप इसे hang कर दे और ऐसे बहुत सारे बहतरीन आइडियास आपको मेरे चैनल पे मिलते रहेंगे वेल हम आलू प्याय लेसन अध्रक को रखने के लिए इस तरह के organizer का यूज करते हैं बट आपने कभी गौर से इन्हें देखा है कि हम इसमें 2-3 किलो आलू रखते हैं दो किलो प्याज रखते हैं और लेसन कितना रखते हैं डाइसो ग्राम या आधा किलो तो आप सोच सकते हैं कि जब इसकी capacity दो किलो की रखने के लिए और हम इन्हें आधे किलो चीज को रखने के लिए यूज करें तो यह हमारे कितने ज़ादा space consuming चीज बन जाता है तो लेसन अधरक वेगरा को रखने के लिए आप अलग से एक organizer इसमें बना सकते हैं तो यहाँ पर मैंने एक रजगूले का डबा लिया है यह रजगूले का डबा जिसमें cap नहीं है बट इसका जो उपर वाला area वो काफी ज़ादा wide है जिसे चीजों को access करने में मुझे काफी ज़ादा आसानी होगी बस इसमें दो hold कर लेंगे यहाँ पर मैंने hot glue gun से hold किया है आप चाहे तो यहाँ पर माचीज की तिली से भी hold कर सकते हैं यह perfect hold हो जाएगा अब मैंने यहाँ पर एक wire लिया है और wire को इसके अंदर insert कर लेंगे तो हमारा DIY बन के तयार है बस आप इसे आलू प्याज वाले organizer में लगा दे अथी तरह से इसमें अथी तरह से इसे round करेंगे तो यह perfect stand mode में रहेगा और मेरे वाले organizer में काफी कम steel के rack है तो इसे मैंने आपर section में रखा है तो यह देखिए without any cost आप बहुत जादा space अपने kitchen में create कर सकते हैं बस सारे lesson को हम इसमें रख लेंगे आप चाहे तो यहाँ पर एक और DIY सेम तरीके से बना सकते अध्रप लेकर रखो रखने के लिए और इन lesson को लेना आसान रहेगा इने वापस स्टोर करना आसान रहेगा और जो जगा यहाँ पर बनी है वहाँ पर आप अपने kitchen के बहुत सारे item को स्टोर कर सकते हैं तो इस तरह से छोटे बड़े ideas को लगा के आप अपने छोटे से kitchen को भी बहुत ज़ादा बड़ा बना सकते हैं पर आपने kitchen में बहुत सारे ऐसे single single piece वाले adhesive hook को लगा के रखते हैं और अपनी चीजों को वहाँ पर स्टोर करते हैं बड़ इस तरह के single single adhesive hook लगाने के बजाए आप इस तरह का five set का adhesive hook को लगा सकते हैं जो देखने में काफी ज़्यादा cute लगता है और आपको किसी भी market में ये easily available हो जाएगा बस इसे आप वाट्रॉब में लगा दे और आपके kitchen के वैसे सारी चीजे जिसे hang करना या जिसे store करने में आपको काफी ज़्यादा परिशानी होती है इस तरह के पापर रोस्टर हो गया सेप की वज़े से इने store करना मेरे लिए काफी ज़्यादा प्रॉब्लेमिटिक रहता है तो उन सारी चीजे को मैं यहाँ पर store करके रखती हूँ तड़का पैन को यहाँ पर रखती हूँ और इस तरह से वर्टिकल स्पेस को यूज करके आप अपनी कीचेन में स्पेस को क्रियेट कर सकते हैं और यह देखनी में क्यूट तो लगता ही लगता है जैसा कि मैं हमेशने करती हूँ सेरिंग स्केरिंग आप आगे वाली के help कर सकते हैं इस वीडियो को शेर करके चलिए मैं प्रिया आप लोग से फिर से मिलूँगी नियू वीडियो के साथ यूसफूल वीडियो से साथ तब तक के लिए बाबाए